गाइस आज हम आपके साथ surti farsi puri या khaja puri की रेसिपी शेयर करेंगे। तो ये पूरी बहुत ही कम मसाले से बनती है और अंदर से बहुत ही सिंपल है। तो ये पूरी को आप दो से तीन मंथ स्टोर भी कर सकते हो। सूरती हो ये khaja puri को आम के रस के साथ खाते हैं, मगर ये khaja puri चाय के साथ भी खाने की बहुत ही मज़ा आता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर मसाला रेडी करेंगे। तवे पे एक चम्मच जीरा और एक चम्मच काली मिर्च, इसको हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है। हल्का सा जीरे का कलर चेंज करना है हमें और काली मिर्च भी फूल जाएगी। चलाते जाएंगे कंटिन्यू और रोस्ट कर लेंगे। जीरा और काली मिर्च रोस्ट हो चुका है, प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम जीरा और काली मिर्च को कूट लेंगे। रोस्ट करने के बाद ही कूटना है, अच्छे से कूट लेंगे। अब हम आटा कूटेंगे। यहाँ पर हमने एक कप जितना मैदा लिया है। अब हमें khaja puri को क्रिस्पी रखने के लिए दो चम्मच जितना सूजी ऐड करेंगे। कुटा हुआ काली मिर्च और जीरे का पाउडर ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर हम सूरती फेमस khaja puri बना रहे हैं, वो आप आम रस के साथ मज़े से खा सकते हो। अब हमें घी का मोइन ऐड करना है। घी का मोइन हम दो से तीन चम्मच जितना ऐड करेंगे। घी हमने मेल्ट किया हुआ घर का देसी घी लिया है, अच्छे से मिला लेंगे। हमें यहाँ पर घी का मोइन का परफेक्ट नाप ज़रूरी है। घी को इस तरह से अच्छे से मसल के मिक्स करना है। आप देख सकते हो आटे का कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इस तरह से गुट्ठी बनाकर चेक कर लेंगे। हमारी गुट्ठी बन रही है मगर आसानी से ब्रेक हो रही है। तो फिर से हमें तीन चम्मच जितना घी ऐड करना है, अच्छे से मिला लेना है। घी का मोइन अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हो गुट्ठी आसानी से बन रही है और ब्रेक भी आसानी से नहीं हो रही है, मतलब हमारा नाप परफेक्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके छिड़क के ऐड करेंगे और आटा गूँथ लेंगे। आटा हमें भाखरी की तरह गूँथ के रेडी करना है।
अच्छे से रेडी कर लेंगे। हमने यहाँ पर आटा गूँथ के रेडी कर लिया है। आटा आप देख सकते हो जाली भी आने लग गई है। अब हम आटे को कूट लेंगे ताकि हमारे जो khaja है वो अच्छे से फरसा बने। यहाँ पर हमने मार्बल के प्लेटफॉर्म पे ले लिया है। आप चाहो तो यहाँ पर प्लास्टिक भी लगा सकते हो। अब हमें इस तरह से कूट लेना है। आटे में जो ब्रेक है उसको हमें पैक करना है और इस तरह से कूटते जाएंगे। आटा गूंथने के टाइम इसलिए पानी कम रखा है ताकि कूट के हम सॉफ्ट बना लेंगे। हमने अच्छे से कूट लिया है। अब हम इस तरह से फैला लेंगे और अब हम इस पे मेल्ट किया हुआ घी ऐड करेंगे। गार्निश करना है पूरे आटे को इस तरह से अच्छे से गार्निश कर लेंगे पूरा। अच्छे से गार्निश कर लिया है। इस तरह से वापस मोड़ लेंगे और कवर कर लेंगे और वापस हमें कूटना है पहले की तरह। वापस कूट के फैला लिया है और वापस घी से गार्निश कर लेंगे और वापस मोड़ लेंगे, कवर करके पैक कर लेंगे और वापस हमें कूट लेना है पैक करके इस तरह से। और ये प्रोसेस हमें चार बार करना है। यहाँ पर हमने ये प्रोसेस चार बार कर लिया है। वापस अच्छे से फैला लिया है। सभी साइड से एक नाप से फैलाना है, कहीं पे पतला या गाढ़ा ना रह जाए उसका हमें ध्यान रखना है। अब हमें इसका रोल बनाना है। इस तरह से एक साइड से रोल बनाना शुरू करेंगे। आप देख सकते हो कितनी इजी से रोल बन रहा है। एयर ना रहे उसका हमें ध्यान रखना है। इस तरह से थोड़ा घुमा लेंगे, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है हमें यहाँ पर, उसके जो लेयर है वो ब्रेक हो सकते हैं। इस तरह से रोल कर लेना है। लास्ट वाला जो पार्ट ऊपर का बचा है उसको हम इस तरह से कवर कर लेंगे। इस तरह से घुमाने से कहीं पे एयर रही है वो निकल जाए, इसलिए हम अच्छे से रोल को घुमा लेंगे। हमारा रोल बनकर रेडी हो चुका है। अब हमें रोल को तीन टुकड़ों में कट लगा लेना है। नाइफ से इस तरह से घिस के कट लगाना है।
आप देख सकते हो उसके जो लेयर है वो बरकरार रहे हैं। आप देख सकते हो तीनों के तीनों टुकड़े के लेयर परफेक्ट बरकरार उनके लेयर दिख रहे हैं। अब हमें एक हिस्सा लेना है, बाकी के दो टुकड़े को कवर करके रख देंगे क्योंकि इसमें मैदा है तो सूखने लगेगा। अब हमें एक हिस्से से लोइयाँ बनाकर रेडी करना है, कट लगा लेंगे। उसको भी हम इस तरह से घिस के ही कट लगाएंगे। आप साइज़ देख सकते हो। इस तरह से हम कट करके लोइयाँ बनाकर रेडी कर लेंगे। लोइयाँ बना ली है। अब हम हाथों में लेके हल्का सा प्रेस कर लेंगे, उसको हमें बेलना है। अब हम चकले पे इस तरह से रख देंगे। आप चाहो तो यहाँ पर घी भी लगा सकते हो। इस तरह से तीन से चार बार मीडियम थिकनेस रहे उसी तरह बेलना है। आप थिकनेस देख सकते हो। इस तरह से हमें सारी खाजा पूरी बनाकर रेडी कर लेंगे। यहाँ पर पूरी के ऊपर इस तरह से कट लगाना है ताकि पूरी है वो खिल ना जाए। हमें यहाँ पर पूरी को खिलना नहीं है, उसका हमें ध्यान रखना है। यहाँ पर सारी खाजा पूरी बेल के रेडी कर लिया है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। तेल गरम हो गया है। आज हम ये पूरी को सरसों के तेल में फ्राई करेंगे। जितनी खाजा पूरी आप उतनी रखते जाएंगे, आए उतनी रखते जाएंगे। खाजे को अच्छे से फ्राई होने देना है। गैस की फ्लेम मीडियम रखना है, बिल्कुल भी नहीं चलाना है। फ्राई होके ऊपर आने तक। आप देख सकते हैं हमारा खाजा तैरने लगे हैं। अब हम एक एक करके पलट लेंगे और दूसरी साइड भी अच्छे से होने देंगे। हमारी खाजा पूरी फ्राई हो गई है, उसको हमें निकाल लेना है। पूरी का कलर भी चेंज हो गया है, सुनहरा हो गया है। इस तरह से सारी खाजा पूरी फ्राई कर लेंगे। हमारी सुरती खाजा पूरी बनकर रेडी हो गई है। आम के रस के साथ खाया जाता है। ऐसे ही ऊपर से नींबू नोचर के भी खा सकते हो। आप भी घर पर ही ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही अच्छे से बनेगा। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।